इस एग चीज ने मेरी ग्रे हो रहे हैं सफिद होड़े बाल को बिलकुल नैच्रली काहा कर दिया दोस्तों मेरे बाल हो गया हैं बहुती ज़ादा सुंदर खुबशूरत मुलाइम लंबे काले घने और अगर आप भी पाना चाहते हैं बहुती ज़ादा सुंदर काले घने बा यह बहूत एजी और वह सिंपल साख जरूर क की आप आप को क्या करना आपको लेड़ा आपके घर से आपके किचन से चाय कपती के कब आरें हुआ है दोस्तों किने फाया होते हैं कि नुसखादब्ल लें हमारे घर्लू उपाई में वालो के लिए दोस्तों आपको भी समझना चाहिए ब्रखना ही रखना चाहिए कि उसके बहुत सारे पैंट्विट्स है हर दर में लोग चाय पीते हैं लेकिन चाय पीने के अलावा इसके इतने सारी यूजेश होते हैं कि आपको बिल्कुल भी यकी यह नहीं होगा जुष्टो तो आपको सब्से पहले चाय का पत्टी तो फस् SOPS Co ka करना है बतन में कम से कम एक ग्लास आपको पानी रखना है एक जोटे वाले ग्लास से हो पगोले बढ़े तो ले उसमें आपको एक लास पानी लेना है और दोस्तो इस पानी में आपको डाल देना है एक चमज किया सपस चाय का पती चाय का पती का तो मैंने अभी अपको गुन बता है कि इसके कितने सारे benefit होते हैं हमारे बालों को ले करके तो दोस्तो एक चमश यहां पर आपको डाल देना है चाई का पत्ती तो इसको काफी अच्छे साथ को उबालना है दोस्तो आप देखिएगा कि चाई का कलर जो है बहुत ही जल्दी पाने में जाने के साथ ही चाई पत्ती का रंग देखिएगा कि पत्ती का रंग देखिएगा जब इस रंग को आप अपने बालों में लगाओगे तो दोस्तो आपकी बाल की खुपसूरती इतने अच्छी हो जाएगी बाल इतने चमकदार और इतने बढ़ियां हो जाएगे कि मैं आप बतानी सकती हूं तो दोस्तो यहां भारा पाने बहुत ही अच्छी से कलर में आ चुका है तो गैस को हम यहां पे बंद कर देते हैं और दोस्तो हलका सम यहां पे पानी को ठंडा होने देंगे क्योंकि कोई भी चीज आपको बालों में गरम गरम नहीं लगानी चाहिए तो पानी को अच्छी से ठंडा होने के लिए इसी में छोड़ देते हैं तो दोस्तो काफी अच्छे से यहां पे हलका सा ठंधा करने के बाद आपको चाय चानने की मदद से काफी बढ़ियां से इस पानी को छान लेना है दोस्तो तो फ्रेंस इस पानी को काफी अच्छे से ठन्दा कर लियना है ठन्दा करने के लिए क्योंकि कोई भी पिर नीज हमेश्या अपने DIY जो भी बनाते हैं। अभीच अवीचा भालों में ठन्दा करके ही इस्दमाल करें। थो इस आपको मिलाना है आपको मिलाना है आपका फेवरिट शैंपू जो भी आप शैंपू यूज करते हैं इसको जरूर ट्राइ करिएगा मैं जो भी शैंपू मिलाती हूं उसको वीडियो में जरूर बताती भी हूं दोस्तों जो भी यूज करती हूं तो दोस्तों आप भी ट्राइ सकते हैं यह मारा योग शैंपू आप उसको जरू डियेगा और ये आपको अराम से मिल जायेगे से पर दिखाती हूं पहां पर लिंक भी ज़रू डालती हूं जो भी शैंपू यूज करती हूं तो शैंपू दोस्तों आपका फेवरिट को भी शैंपू ले ले जो की कम केमिकल वाला हो जिसे आपको जादा जादा प्रॉब्लम ना हो एक चमज दो चमज अपने बालों की और यह वाला शैंपू इतना अचा है बहुत जाद इसको शैंपू डालने की जरुवत नहीं पड़ती है और हमारे बालों को काफी अच्छा पढ़ियासा जो है कलर भी एड़ करता है बालों में जो शाइन एड़ करता है बालों की कलर को यह दो उस्तों मेंटेन वर्पे र यह दो इसको अपने बालों को शैंपू करें तो शैंपू करने के लिए क्या होता है बहुत साइलों जल्दी से शैंपू करके जल्दी से पानी से दो लेते ऐसा ना करें क्योंकि जब शैंपू डाले ता मेहनत कि यह दिया बना है उसका कुस्तों फादा आपकी बालों को प आपके दोस्तों आप इसको अच्छे से ड्राइब करना है कर के देखिए हैं पहले स्थमाहर्पा, फड़क नजर आएगा बालों की जो एक अलग सी जो चमक है वो आएगी बालों की जो जब टच करोगे ना इतना बढ़ियां सा टच आएगा सॉफटनेस वाला फीलिंग आएगा बाल बहुत ज्यादा सुन्दर मुलायम खुब सुरत हो जाएगे दोस्तों कुछ दिन में आपकी बालों की चमक वापस आएगी शाइन बहुत ही अच्छी हो जाएगी बिल्कुल मार जो पार्लर वाला जो केरेटिन ट्रीटमेंट वाला जो झाइगी बाला की भीकð बाल «भै eg kinda बाल का बेल क्वादागी जाएगे जाएगे सुन्मा की ठाम की छाइगे भीक हो जाएग जाएगगे दिन ळुशना emphasize, वाला जो जाएगी का दिन वाल जो वाले कि वाला-एगे